ठीक है बच्चों, अब आ जाओ डिस्क्रिप्शन ऑफ इवेंट। एक बात को हमेशा ध्यान में रखना कि जब भी क्वेश्चन में इवेंट गिवन होगा तो वो इवेंट ऐसे नहीं बोलेगा, ध्यान में रखना, इवेंट ऐसे नहीं देगा। मैक्सिमम टाइम तुम्हें इवेंट को ऐसे लैंग्वेज में देगा। क्या बोलेगा? Number of tails is exactly two. हमेशा मैक्सिमम टाइम जो क्वेश्चन होगा ना वो ऐसे लैंग्वेज में इवेंट देगा। लैंग्वेज से तुम्हें करना क्या होगा, ऐसे सेट थ्योरेटिक नोटेशन में कन्वर्ट करना होगा इसमें, उसके बाद उसकी PROBABILITY निकालनी होगी मैक्सिमम टाइम 99% केसेस में। ठीक है, ऐसे बोलेगा कि number of tails, number of tails is at least one, ऐसे बोलेगा। नंबर ऑफ टेल कम से कम एक होना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा कितना हो सकता है, दो, तो एक वाले को भी हमने ले लिया, ये दो एक वाले हैं और दो वाले को भी ले लिया। फिर क्या बोला है, number of heads is at most one, number of head ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो सकता है, एक हो सकता है। इसका मतलब ज़ीरो भी चलेगा, जैसे इसमें एक भी हेड नहीं है, एक हेड भी चलेगा, दो ही, ये एक ही हेड चलेगा, दो हेड नहीं चल सकता है। फिर क्या बोलेगा, second toss is not head, second toss head नहीं होगा तो फिर क्या होगा, टेल होगा। तो जहां जहां सेकेंड टॉस टेल आ रहा है वो ले लिया हमने। Number of tail is at most two, number of tail ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो सकता है, दो हो सकता है। इसका मतलब इसमें तो पूरा सैंपल स्पेस आ जाएगा। इसमें ज़ीरो हेड है, ये टेल है, इसमें वन टेल है, इसमें भी वन टेल है और इसमें दो टेल है। ठीक है, तो ये हो गया क्या हमारा number of tails is at most two. अब क्या बोला है, number of tails is more than two, number of tail क्या होगा, दो से ज़्यादा होगा, तो दो से ज़्यादा टेल हो ही नहीं सकता है। तो ये हमारा क्या बन गया, फाइव। ये फाइव भी एक इवेंट है, इस इवेंट की PROBABILITY क्या हो गई, ज़ीरो। और ये जो हमारा है ना number of tail is at most two, ये हमारा श्योर एंड सर्टन इवेंट है, इसकी PROBABILITY क्या हो जाएगी, ये तो सैंपल स्पेस है ना, तो सैंपल स्पेस की PROBABILITY हमेशा वन होती है। और ये हमारा नल इवेंट है, इसकी PROBABILITY क्या हो जाएगी, ज़ीरो। तो मेरे हिसाब से समझ में आ गया होगा कि हम लोग इवेंट किसे बोलते हैं, एलिमेंट्री इवेंट क्या होता है, कंपाउंड, कंपाउंड इवेंट की बात, हाँ कंपाउंड इवेंट भी सुन लो, बता रखा है। ये इवेंट हमारा कंपाउंड इवेंट है। कंपाउंड इवेंट किसे बोलते हैं, जिसमें एक से ज़्यादा एलिमेंट्री इवेंट हो उसे कंपाउंड इवेंट बोलते हैं। इसमें तीन एलिमेंट्री इवेंट है तो ये भी हमारा क्या हो गया, कंपाउंड इवेंट, ये भी कंपाउंड इवेंट, ये भी कंपाउंड इवेंट, ये सैंपल स्पेस तो हमेशा कंपाउंड इवेंट होगा। ये एक हमारा क्या हो जाएगा, एलिमेंट्री इवेंट। ठीक है, ये कंपाउंड इवेंट नहीं, जो ए इवेंट है ना ये कंपाउंड इवेंट नहीं है। फिर ये हमारा श्योर एंड सर्टेन इवेंट है, ऐसा है, तो इसकी PROBABILITY वन हो गया, इसकी PROBABILITY क्या हो जाएगी, ज़ीरो। ठीक है, The above discussion suggests that the subset of sample space is associated with an event and an event is associated with the subset of sample space. इसका क्या मतलब है कि सैंपल स्पेस का जो सबसेट होगा वो इवेंट होगा और जो इवेंट होगा वो सैंपल स्पेस का सबसेट होगा, वाइस वर्सा है। ठीक है, एनी सबसेट ई, क्या बोला है डेफिनेशन में, any subset E of a sample space S is called an event. यहाँ पे फाइनल बोल दिया कि सैंपल स्पेस का कोई भी सबसेट होगा उसको हम क्या बोलेंगे, इवेंट बोलेंगे, ठीक है। ये सब बता रखा है ऑलरेडी। अब आ जाते हैं अकरेंस ऑफ इवेंट, कोई इवेंट कब अकर होगा। Consider the experiment of throwing a die. एक हमने डाई को थ्रो किया, एक हमने इवेंट ही माना, क्या माना, डिनोट्स द इवेंट। यहाँ पे इवेंट में क्या बोला है, number less than four appear, number क्या हो, चार से कम हो, तो फिर क्या होगा, one two three. If actually one had appeared on the die then we say that event E has occurred. जैसे कि अगर मैंने बोला ना, एक डाइस को फेंका, एक डाइस को फेंका तो हमारा सैंपल स्पेस क्या हो गया, सैंपल स्पेस हो गया हमारा one two three four five six, ये हमारा सैंपल स्पेस हो गया, ठीक है। अब हमने क्या बोला कि एक इवेंट ही बोला, इवेंट क्या बोला, number appeared is less than four, less than four, ये हमने इवेंट ई बोला। तो हमेशा मैंने क्या बोला, ऐसे लैंग्वेज में गिवन होगा, ठीक है। अब हमने इसे क्या किया, सेट में कन्वर्ट किया, तो क्या हो जाएगा, ये चार से छोटा, तो वन टू थ्री, ये इवेंट ई हो गया, ठीक है। अब अगर तुमने डाइस को फेंका और तुम्हें वन मिल गया तो तुम क्या बोलोगे, ई इवेंट अकर हो गया। अगर तुमने डाइस को फेंका तुम्हें टू मिला तो तुम बोलोगे कि फिर अगेन ई इवेंट अकर हो गया। और डाइस को फेंका अगर तुम्हें थ्री मिला तो अगेन तुम बोलोगे ई इवेंट अकर हो गया। अगर तुमने डाइस को फेंका और तुम्हें फोर मिल गया, मतलब आउटकम फोर आया, तो तुम क्या बोलोगे कि ई इवेंट अकर नहीं हुआ। अगर आउटकम फोर आया तो तुम बोलोगे ई इवेंट अकर नहीं हुआ, तो फिर कौन सा इवेंट अकर हुआ, ई कंप्लीमेंट अकर हुआ। ई कंप्लीमेंट क्या होगा, सैंपल स्पेस से ई को हटा दो तो क्या हो जाएगा, फोर फाइव सिक्स। तो जब भी ई इवेंट अकर नहीं होगा तो फिर ई कंप्लीमेंट अकर हो जाएगा, और जब ई कंप्लीमेंट अकर होगा तो फिर हम क्या बोलेंगे कि ई इवेंट अकर नहीं होगा। ये दोनों क्यों, बिकॉज ये दोनों साइमल्टेनियस अकर हो ही नहीं सकता है, क्योंकि इनका ये क्या है, इसमें इन दोनों का ई और इंटरसेक्शन क्या हमारा ई कंप्लीमेंट, ये क्या फाई, तो ये साइमल्टेनियस अकर हो ही नहीं सकता। मान लो कि एक इवेंट हमने एफ ले लिया, मान लो एक इवेंट हमने एफ ले लिया थ्री फोर फाइव। अब यहाँ पे क्या है, ई इंटरसेक्शन एफ ले लो, ई इंटरसेक्शन एफ तुम्हें क्या मिलेगा, थ्री।
तो अगर तुमने डाइस फेंका और तुम्हें थ्री उसका आउटकम मिल गया तो तुम क्या बोलोगे कि ई इवेंट भी अकर हुआ एंड एफ इवेंट भी अकर हुआ। इसका मतलब ई इंटरसेक्शन एफ अकर हुआ। ई इंटरसेक्शन एफ को क्या लिख सकते हो, ई एंड एफ। इंटरसेक्शन क्या होता है, कंडीशन होता है, ये ऐसे हो गया ना। तो तुमने डाइस को फेंका और थ्री मिल गया, तो थ्री जो आउटकम है ये इवेंट ई में भी है और इवेंट एफ में भी है। तो अगर थ्री आउटकम आया तो तुम बोलोगे इवेंट ई भी अकर हुआ एंड इवेंट एफ भी अकर हुआ, ठीक है। और अगर मान लो कि तुम्हें टू आया तो तुम बोलोगे इवेंट ई अकर हुआ, ठीक है। अगर तुम्हें इवेंट फोर आ गया, मान लो इवेंट कह रहा हूँ मैं, अगर तुम्हें ये आउटकम टू आया तो तुम बोलोगे इवेंट ई अकर हुआ, और तुमने डाइस फेंका तुम्हें आउटकम फोर आ गया तो तुम ये बोल सकते हो एफ भी इवेंट अकर हुआ एंड ई कंप्लीमेंट इवेंट भी अकर हुआ, मतलब F intersection E complement event occur हुआ। यहाँ तक आ रही है बात समझ में? यही बोला जा रहा है। If actually one had appeared on the die then we say that E event क्या होगा, अकर्ड होगा। As a matter of fact if the outcome two और three we say that the event E has occurred, because हमारा इवेंट ई क्या आ रहा है, ये क्या बोल रहा है, ई कैसा इवेंट है, लेस देन फोर, तो ई इवेंट में वन भी आ रहा है, टू भी आ रहा है, थ्री भी आ रहा है। तो वन जब आउटकम होगा तो भी इवेंट ई अकर करेगा, टू आउटकम होगा तो भी इवेंट ई अकर करेगा, थ्री आउटकम होगा तो भी इवेंट ई अकर करेगा, ठीक है। Thus the event E of a sample space S is said to have occurred if the outcome omega, outcome को हमने क्या बोला, omega of the experiment is such that omega belongs to E. अब हम क्या बोलेंगे कि इवेंट ई अकर कब हुआ, जब हमारा रैंडम एक्सपेरिमेंट का जो आउटकम क्या है, ओमेगा है, और ओमेगा किसका एलिमेंट हो, इवेंट ई का हो, ठीक है। तो हम क्या बोलेंगे, इवेंट ई अकर हो गया। If the outcome omega is such that omega है जो हमारा इवेंट एलिमेंट नहीं है इवेंट ई का, we say that the event E has not occurred. तो जब भी इवेंट ई अकर नहीं करेगा तो फिर उसका कंप्लीमेंट इवेंट अकर कर जाएगा, ठीक है। ये तो हो गया अकरेंस ऑफ इवेंट। अब हम लोग आते हैं टाइप्स ऑफ इवेंट्स। इवेंट्स के कितने टाइप हैं? Events can be classified into various types on the basis of elements. Various type में बस इसको जो बता रहा हूँ ना, इसमें कोई सुन लेना है, समझ लेना क्या, ये एक्चुअली प्रोबेबिलिटी का लैंग्वेज है, ठीक है। ये रटने नहीं लगना है कि types of event impossible sure, उसका डेफिनेशन बना के रटने लगना, ऑकरेंस ऑफ इवेंट, ऐसा नहीं करना है। समझ में आ रही बात? तुम्हें क्वेश्चन करना है सॉल्व, ये जो लैंग्वेज ऑफ प्रोबेबिलिटी बता रहा हूँ, ठीक है। इसमें कोई रटने वाली भी बात नहीं है, कोई कभी डेफिनेशन नहीं पूछता है किसी भी एग्जाम में, ठीक है। हमेशा एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा।
Impossible and sure event, ये ऑलरेडी बताया जा चुका है, बट एक बार देख लेते हैं। एम्प्टी सेट फाइव, फाइव जो होता है ना दुनिया के किसी भी सेट का सबसेट होता है, फाइव खुद भी अपना सबसेट होता है, तो फाइव सैंपल स्पेस का भी सबसेट होगा, तो फाइव इवेंट होगा। कैसा इवेंट होगा? जिसकी PROBABILITY 0 होगी। The empty set phi and the sample space S, हमें पता है कि एक इवेंट खुद भी अपने सबसेट होता है, तो सैंपल स्पेस खुद सैंपल स्पेस का सबसेट होगा, तो सैंपल स्पेस भी एक इवेंट होगा। तो, तो सैंपल स्पेस को हम क्या बोलेंगे? Sure and certain event. Phi को हम क्या बोलेंगे? इम्पॉसिबल इवेंट। फाई की PROBABILITY 0, सैंपल स्पेस की PROBABILITY 1। Describe event. In fact phi is called an impossible event. Phi को हम क्या बोलते हैं? Impossible event. और जो हमारा सैंपल स्पेस है, the whole sample space is called sure event. ठीक है, to understand this let us consider the experiment of rolling a die. The associated sample space, अगर तुमने एक डाई को रोल करोगे तो ये उसका सैंपल स्पेस आ गया। Let E be the event, हमने एक इवेंट ई लिया, क्या लिया? The number appears on the die is a multiple of 7, 7 का मल्टीपल हो, पॉसिबल ही नहीं है। इसका मतलब ये जो इवेंट है ना, the number appeared on the die is a multiple of 7, ये कैसा इवेंट है? एक नल इवेंट है। इस इवेंट की PROBABILITY क्या हो जाएगी? 0। Can you write the subset associated with the event E? नहीं कर सकते। Clearly no outcome satisfy the condition of the given event, that is no element of sample space ensure the occurrence of event E. Thus we say that the empty set only correspond to the event E. In other word we say that it is impossible to have a multiple of 7 of the upper face. तो इवेंट ई हमारा क्या हो गया? एक इम्पॉसिबल इवेंट हो गया। ठीक है, now let us take up the another event F. एक हम इसको इरेज कर देते हैं। एक हमने क्या किया, एक अनदर इवेंट हमने एफ ले लिया। क्या ले लिया? इवेंट एफ क्या लिया? The number turns up is an odd और इवन। नंबर क्या हो, या तो ऑड हो या तो इवन हो। तो तुम डाइस फेंकोगे तो 1 3 5 ऑड हो गया, 2 4 6 इवन हो गया। तो एफ इवेंट एक्चुअल में क्या है? सैंपल स्पेस है। क्लियरली एफ हमारा क्या है? सैंपल स्पेस के इक्वल है। ठीक है, तो यहाँ से हमें क्या पता चल गया? That is all the outcome of the experiment ensure the occurrence of event F. तो F is equals to sample space, इसे हम क्या बोलेंगे? श्योर इवेंट। ठीक है, अब वर्ड आ रहा है simple event. Simple event already बता रखा मैंने क्या होता है। सिंपल इवेंट बोलो या एलिमेंट्री इवेंट बोलो, यस, या तुम क्या बोलो, सैंपल पॉइंट बोलो, एक ही चीज है। If the event E has only one sample point of a sample space, sample space का एक ही सैंपल पॉइंट, ये सैंपल स्पेस का एक ही एलिमेंट हो तो उसे हम क्या बोलते हैं? सैंपल पॉइंट बोलते हैं। और सिंपल क्या बोलते हैं? एलिमेंट्री इवेंट बोलते हैं। In a sample space containing n distinct element, अगर किसी सैंपल स्पेस में एन डिस्टिंक्ट एलिमेंट्स हैं तो उसमें कितने सिंपल इवेंट्स होंगे या एलिमेंट्री इवेंट्स होंगे, एन होंगे। जैसे ये देख लो, इस सैंपल स्पेस में कितने एलिमेंट्री इवेंट्स हैं, ये कितने एलिमेंट्स हैं, चार एलिमेंट्री, ये चार इवेंट्स हैं। एक हो गया head head, head tail, tail head और टेल टेल। तो अगर मैं बोलूँ कि सैंपल स्पेस में कितने एलिमेंट्री इवेंट्स हैं, तो चार एलिमेंट्री इवेंट्स हैं। एक तो ये हो गया head head, head tail, tail head और टेल टेल, ठीक है। कंपाउंड इवेंट क्या होता है ये भी बताया जा चुका है। If an event has more than one sample point, अगर किसी इवेंट में more than one sample point हो, उसे हम क्या बोलते हैं, कंपाउंड इवेंट बोलते हैं। For example the experiment of tossing a coin thrice, एक कॉइन को हमने तीन बार फेंका, तो एक हमने तीन इवेंट ले लिया। पहला इवेंट हमेशा मैंने बताया कि इवेंट जो होगा हमेशा इस फॉर्मेट में ही गिवन होगा, लैंग्वेज में इवेंट गिवन होगा। हमें किस में कन्वर्ट करना है, इस फॉर्मेट में, सेट में कन्वर्ट करना है। तो हमारा पहला इवेंट क्या बोला, एग्जैक्टली वन हेड अपेयर, सिर्फ एग्जैक्टली एक हेड आए, ठीक है। तो देख लो एक ही हेड है इसमें सिर्फ। क्या बोला, एटलीस्ट वन हेड, कम से कम एक हेड आए, ज्यादा से ज्यादा कितने हेड आ सकता है, तीन हेड, तो ये है। उसके बाद क्या बोला, एट मोस्ट वन हेड, ज्यादा से ज्यादा एक हेड आए, तो ज्यादा से ज्यादा एक हेड आए, इसका मतलब जीरो हेड भी आ सकता है, तो ये वाला जीरो हेड है इन सब में, sorry at most one head appear, हाँ इसमें एक हेड है, इसमें भी एक हेड है, इसमें भी एक हेड है। तो ई जो इवेंट ये हमारा लैंग्वेज में दे रखा वो क्या हो गया, वो ये हो गया इवेंट, जो हमारा लैंग्वेज में दे रखा वो ये इवेंट ये ई हो गया, जो एफ इवेंट लैंग्वेज में दे रखा वो यहाँ हो गया, और जो जी इवेंट लैंग्वेज में दे रखा वो ये हो गया, ठीक है ना। अच्छा मैं ना एक चीज़ तुम लोग को बता देता हूँ, यहाँ पे कहीं स्पेस देखकर थोड़ा इवेंट के बारे में दे रखा है आगे क्या नहीं दे रखा है बता देता हूँ। चलो इतना स्पेस कहीं भी देख के बता देता हूँ, चलो यहाँ पे ही बताता हूँ, मैं लिख देता हूँ इसको, ध्यान से देखो। एक मैंने रैंडम एक्सपेरिमेंट लिया, रैंडम एक्सपेरिमेंट क्या लिया, टॉसिंग अ कॉइन। तो इसके क्रॉसपॉन्डिंग जो हमारा सैंपल स्पेस बनेगा वो क्या बनेगा, एक कॉइन को टॉस करे, हेड टेल और टेल हेड, ठीक है। एक रैंडम एक्सपेरिमेंट लिया, टॉसिंग टू कॉइन्स, मैं बोलूं tossing two coins at a time, at a time और टॉसिंग अ कॉइन ट्वाइस।
एक ही रैंडम एक्सपेरिमेंट है। इसके क्रॉसपॉन्डिंग जो सैंपल स्पेस बनेगा वो क्या बनेगा, head tail, tail head, tail tail, head head. अब तुम ऐसे देखो कि इसका क्या मतलब है, एक कॉइन को दो बार टॉस करोगे, ठीक है, तो इसको तुम ऐसे देखो इसमें कितने हो जाएँगे, दो एलिमेंट्री इवेंट्स हो जाएँगे। अब दो कॉइन को एक बार फेंकोगे तो इसको तुम ऐसे पीएनसी में भी देख सकते हो कि यहाँ हमारे पास दो स्पेस है, इसके लिए कितनी पॉसिबिलिटी है, इसके लिए इस स्पेस को फिल करने के लिए दो पॉसिबिलिटी है। क्यों? बिकॉज हेड और टेल आ सकता है। इसको भी फिल करने की दो पॉसिबिलिटी है बिकॉज हेड और टेल आ सकता है। दोनों को मल्टीप्लाई कर दोगे तो क्या हो जाएगा, टू स्क्वायर, तो यहाँ पे चार एलिमेंट्री इवेंट्स आ गए, ठीक है। एक रैंडम एक्सपेरिमेंट मैंने ले लिया, चार तक आता है, इंपॉर्टेंट है तो मैं बता देता हूँ। Tossing three coins at a time, और यहाँ पे क्या लिख सकता हूँ, और टॉसिंग अ कॉइन थ्राइस। इसके क्रॉसपॉन्डिंग पहले सैंपल स्पेस में कितने एलिमेंट्री इवेंट्स होंगे, ऐसे तीन बॉक्स बना लिया। इसको कितने वे से फिल कर सकते हो, टू वे से। इसको कितने वे से फिल कर सकते हो, टू वे से। इसको भी कितने वे से फिल कर सकते हो, टू वे से। तो टोटल इन तीनों बॉक्सेस को कितने वे से फिल कर सकते हो, टू क्यूब एट वे से फिल कर सकते हो। तो इसका मतलब इसके जो सैंपल स्पेस में टोटल एट एलिमेंट्री इवेंट्स आएँगे। कैसे आएँगे वो देख लो, हेड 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 ऐसे लिख लिया, ठीक है। अब यहाँ से लास्ट हेड को ना टेल से रिप्लेस करते चलो, हेड हेड टेल, फिर क्या होगा, हेड टेल हेड, फिर क्या होगा, टेल हेड हेड, फिर क्या होगा, टेल टेल टेल। अब यहाँ से इस लास्ट टेल को हेड से रिप्लेस करते चलो, तो क्या होगा, टेल टेल हेड, फिर क्या होगा, टेल हेड टेल, फिर क्या होगा, हेड टेल टेल। तो टोटल कितने एलिमेंट्री इवेंट्स आ गए, एट हो गए, यहाँ पे हो गया। अब यहाँ पे क्या होगा, tossing four coins at a time, ये इंपॉर्टेंट है इसलिए बता दे रहा हूँ इकट्ठे। एक रैंडम एक्सपेरिमेंट हमने ले लिया, tossing four coins at a time. चार कॉइन को एट अ टाइम टॉस करोगे तो सैंपल स्पेस क्या बनेगा, सबसे पहले कितने एलिमेंट्री इवेंट्स होंगे सैंपल स्पेस में वो देख लेते हैं, एक दो तीन चार। इसको भी कितने वे से हम फिल कर सकते हैं, टू वे से। इसको भी टू वे से फिल कर सकते हैं, इसको भी टू वे से फिल कर सकते हैं, इसको भी टू वे से फिल कर सकते हैं। मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितने वे से हो जाएगा, two to the power four, sixteen elementary events होंगे सैंपल स्पेस में। वो कैसे होंगे बता रहा हूँ।
एक तो हो गया हेड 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 चार बार। अब पहले क्या करो, टेल से रिप्लेस करते चलो, हेड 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 टेल, फिर क्या होगा हेड हेड टेल हेड, फिर क्या होगा हेड टेल हेड हेड, ठीक है, फिर क्या होगा टेल हेड हेड हेड, फिर चार बार टी लिखो, एक दो तीन चार। फिर अब इसको हेड से रिप्लेस करते चलो, T T T H, T T H T, फिर क्या होगा टी एच टी टी, फिर क्या होगा एच टी टी टी। अभी कितने हो गए, one two three four eight nine ten, ten हो गए। अब और सिक्स बचे, सिक्स कैसे लिखोगे देखो, दो हेड दो टेल, दो टेल दो हेड, दो हेड के बीच में दो टेल, दो टेल के बीच में दो हेड, फिर क्या होगा हेड टेल हेड टेल, फिर क्या होगा टेल हेड टेल हेड। अब देख लो सिक्सटीन हो गए, दो फोर एट ट्वेल्व और सिक्सटीन। ऐसे लिखेंगे सैंपल स्पेस को, ध्यान में रखना। अब उसके बाद फोर के बाद अगर तुम्हें बोला जाए कि five coins at a time toss करेंगे तो कभी चार से ज़्यादा की जरूरत पड़ेगी नहीं सैंपल स्पेस लिखने के लिए। अगर बोले कि फाइव कॉइन्स को एट ए टाइम करेंगे हम लोग टॉस, तो कितने एलिमेंट्री इवेंट्स होंगे, बस इतना ध्यान में रखना, two to the power five thirty two. But ये कभी थर्टी टू लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, एट मोस्ट ये तुम्हें चार कॉइन एट ए टाइम इसकी जरूरत पड़ सकती है। चार, ये तीन फ्रीक्वेंटली यूज होगा और दो फ्रीक्वेंटली यूज होगा, और एक का तो ऑलरेडी आप जानते हो टेंथ क्लास से। यहाँ तक आगे बात समझ में।